नमस्ते, ओम शांति आप सब श्रोताओं को और आज का आपका एक सौ दिन का ईश्वरीय वरदान और वरदान में जाने से पहले हम इस लिंक पे देखेंगे जाकर के योगासन फ्लेक्सिबिलिटी डाइट एंड स्लीप नींद को कैसे पूरा करें और क्या गलतियों को हटाएँ ताकि हमारा ये सब कुछ बैलेंस में चले। आगे चलते हैं आज के एक सौ दिन के ईश्वर वरदान में। परमपिता परमात्मा चाहते हैं कि हम खुद भी हल्का हो जाएँ और औरों को भी हल्का कर दें। तो औरों से जब इच्छाएँ हमारी होती हैं बहुत ज़्यादा और हम औरों को जब चेंज करने की कोशिश करते हैं तो बहुत ताकत लगाते हैं, बहुत फोर्स लगाते हैं। खुद भी थक जाते हैं, औरों को भी थका देते हैं। खुद के साथ भी संबंध हमारा बिगड़ जाता है, औरों के साथ भी संबंध बिगड़ जाता है। मूड ऑफ़ रहता है और भी हमारे साथ में मूड ऑफ़ रहते हैं। तो इसको कैसे बदलें और कैसे हम अपने ऊपर फोकस करें और आगे बढ़ते चलें। देखिए आज बाबा कहते हैं इस वरदान में। बाबा कहते हैं त्रिकालदर्शी। त्रिकालदर्शी मतलब कि तीनों काल। हम जानते हैं पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल। ये तीनों कालों का अगर ज्ञान मिल जाए तब जाकर के हम कुछ भी कार्य सफल कर पाते हैं। तो इसके लिए परमपिता परमात्मा ने हमें आकर के ब्रह्मा कुमारी इसमें सिखाया है कि हे बच्चों, हे आत्माओं, तुम्हें अपने पिछले जन्मों का ज्ञान नहीं है। आज की लाइफ में, कलयुग में अगर कोई अपनी ऑटोबायोग्राफी भी लिखता है या कोई किसी की बायोग्राफी लिखता है तो उसमें भी वो उसके बचपन से लेकर के अभी तक के समय का लिखता है। लेकिन वो तो इस जन्म के संस्कार हुए, इस जन्म के कर्तव्य हुए। पिछले जन्म में क्या क्या किया है जिसकी वजह से उसका ये जन्म उसका, उसके ऊपर असर पड़ा है। वो किस फैमिली में पैदा हुआ, उस फैमिली में उसको कैसे मदद मिली। कोई अगर एक्टर बन जाता है, कोई अगर डॉक्टर बन जाता है, इंजीनियर बन जाता है, सिंगर बन जाता है, उस सिंगर की फैमिली में पैदा होता है, वो क्यों पैदा हुआ सिंगर की फैमिली में? सबके सब सिंगर्स ही क्यों हैं, सबके सब म्यूजिशियंस ही क्यों हैं? ये चीज़ आती है पिछले जन्मों के ज्ञान से। तब जाकर के उस आत्मा को महसूस होता है कि उसके अंदर संस्कार कौन से, उसके पक्के हो जाते हैं, उसके अंदर दृढ़ता बढ़ जाती है कि हाँ मैं आत्मा इस संस्कार के साथ पैदा हुई हूँ, ये कलाओं के साथ पैदा हुई हूँ और मेरे अंदर ये शक्तियाँ और ये गुण हैं। बहुत बड़ा राज है ये, इसको समझना बहुत ज़रूरी है। इसके लिए त्रिकालदर्शी होना ज़रूरी है, अपने आप को पहचानना ज़रूरी है कि मेरे अंदर कला कौन सी है और किस कारण मेरे अंदर वो कलाएं आई हैं। तो आगे देखें बाबा कहते क्या है, त्रिकालदर्शी स्थिति में स्थित रहे सदा अचल और साक्षी। जब हमें पता चल जाता है कि हमारे क्या संस्कार हैं, क्या लेकर के हम पैदा हुए हैं, परमात्मा हमें मेडिटेशन में हमें इस ज्ञान के द्वारा समझा देते हैं, तब हमारे अंदर डाउट नहीं होता कि मैं किस चीज़ के लिए आया हूँ इस धरती पर, क्या है मेरा पर्पस इस धरती पर, करना क्या है, क्या मुझे वैसे ही औरों के जैसे ही पढ़ाई लिखाई करनी है, नौकरी लेनी है, फिर शादी करनी है, बच्चे पैदा करने हैं और फिर मर जाना है, बूढ़ा होकर के, क्या यही मेरा कर्तव्य है कि इससे भी ऊँचा कुछ कर्तव्य करने के लिए मैं आत्मा इस धरती पर आई हूँ? तो साधारण जीवन जीना है मुझे कि असाधारण जीवन? असाधारण जीवन जो कि औरों को बहुत ही हेल्प करके, बहुत मदद करके ही मुझे शरीर छोड़ना है, ऐसा उच्च कर्तव्य करके मुझे जाना है कि साधारण जीवन जीना है। तो परमात्मा इसको हमें समझाते हैं इस राज के द्वारा। तो परमात्मा कहते हैं अचल और साक्षी, तभी हम अचल हो जाते हैं, ना अपने आप को डाउट करते हैं, ना अपनी जिंदगी को डाउट करते हैं, ना किसी की जिंदगी को डाउट करते हैं, ना किसी को ब्लेम करते हैं, और साक्षी हो जाते हैं, डिटैच हो जाते हैं। रहने वाले नंबर वन तकदीरवान भव, तब हमारी तकदीर का जो भाग्य का तिजोरी कहें, ताला कहें, वो खुल जाता है। तो त्रिकालदर्शी स्थिति में स्थित होकर हर संकल्प, तीनों कालों को समझ करके कि मेरा राज क्या है, मैं ऐसे क्यों हूं, मेरे अंदर ये संस्कार कहाँ से आए हैं, ये कमी कमजोरी कहाँ से आई है, ये शक्तियां कहाँ से आई है, वो समझ करके ना तो हम इरिटेट होंगे ना फ्रस्ट्रेट होंगे उसको, उस कारण से। तो हमारे संकल्प कैसे होंगे? हमारे संकल्प भी अच्छे होंगे। हम क्यों क्या में नहीं जाएँगे, मैं ऐसा क्यों हूँ, मेरा भाई, मेरी बहन, मेरे पिता माता ऐसे क्यों हैं, क्या, क्यों, कैसे, कहाँ, सब खत्म हो जाएगा जब सारा फोकस अपने ऊपर आ जाएगा। तो परमात्मा कहते हैं होकर हर संकल्प, जो हमारा संकल्प है, जिस कारण से हमारी तकदीर बनती है, हमारा भविष्य बनता है, उसको हम उसके ऊपर फोकस करेंगे तो हम शक्तिशाली बनते जाएँगे। ये नहीं कि हम औरों के ऊपर फोकस करें, वो ऐसा क्यों है, वो ऐसे क्यों है। परमात्मा कहते हैं सही संकल्प, शुद्ध संकल्प, तब जाकर के हमारा हर कर्तव्य आगे अच्छा होता रहेगा और बढ़ता रहेगा और हम आगे बढ़ते जाएँगे अपने जीवन में। तो हर संकल्प, हर कर्म करो और हर बात को देखो। जो भी चीज़ हो रही है हमारे आसपास, चाहे अच्छी हो रही हो चाहे बुरी हो रही हो, हर चीज़ में कहीं ना कहीं कल्याण छुपा है, कहीं ना कहीं राज छुपे हुए हैं। तो अगर हम त्रिकालदर्शी होकर देखेंगे तब जाके समझ आएगा। और विस्तार में चलते हैं आगे। यह क्यों, यह क्या, यह क्यों हुआ, यह क्या हुआ, यह क्वेश्चन मार्क ना हो, सदा फुल स्टॉप। फुल स्टॉप में क्या होता है, एक बिंदी लगती है। आत्मा भी परमात्मा कहते हैं एक बिंदी है। तो ये क्यों हुआ, ये कैसे हुआ, आंसर सब किसमें है, फुल स्टॉप में। फुल स्टॉप मतलब बिंदी में। आत्मा, हर एक आत्मा का अपना अपना पार्ट है। हर एक आत्मा पिछले जन्मों के संस्कार लेकर के उसने जो अच्छे कर्म किए, बुरे कर्म किए, उसके अनुसार आपके घर में या पैदा हुई है, या आपका हस्बैंड बन के आई है, या आपकी वाइफ बन के आई है, या आपके बच्चे बन के आई है। तो आप उनको मेरा बच्चा, मेरा हस्बैंड, मेरी वाइफ समझ नहीं सकते, क्योंकि वो पिछले जन्म में किसी और के बच्चे, किसी और की वाइफ, किसी और के हस्बैंड रह चुके हैं और वो संस्कार लेके आए हैं। तो आप कैसे देखोगे? अगर आपको पता चल जाए कि कोई एक जर्नी पे आया हुआ है व्यक्ति और उसने पिछले जन्मों में बहुत उसने हार्डशिप, बहुत ही मुश्किलें उसने फेस करी थी, वो संस्कार उसके अंदर कड़े हो चुके हैं, उसके अंदर अपने अंदर डाउट करना का, लो कॉन्फिडेंस का उसके अंदर संस्कार है, तो आप क्या करोगे? क्या आप उसको जबरदस्ती करोगे? क्या आप उसको पुश करोगे? नहीं, तुम थके हुए लेकिन तुम्हें करना ही करना है, मुझे पता है तुम्हारे अंदर थकावट है लेकिन तुम्हें आगे बढ़ना ही बढ़ना है। आप उसको रेस्ट करने दोगे, उसके अंदर वो शक्तियाँ भरने दोगे, उसको आप हील होने दोगे कि पिछले तुम जर्नी से थके हुए आए हो, तुम्हें बहुत थकावट है, तुमने चोटें खाई हैं कर्म करते हुए पिछले जन्मों में, अब तुम थोड़ा रेस्ट करो, अपने आप को हील करो और फिर जब शक्ति भर जाए तब तुम सही दिशा में चलो। उसके लिए हमारे अंदर पेशेंस आती है, हम त्रिकालदर्शी होते हैं, हमें समझ आता है, उसका पास समझ आता है, उसका प्रेजेंट में हमें कैसे उसके साथ बिहेव करना वो समझ आता है, और उसका फ्यूचर क्या है हमें पता है। परमात्मा ने कहा है सबका फ्यूचर ब्राइट है, हम किसी को भी जज नहीं कर सकते, किसी को नकार नहीं सकते, किसी को हम धिक्कार नहीं सकते। परमात्मा कहते हैं वो पाप बन जाता है। तो छोड़ो, अपने ऊपर फोकस करो, मुझे क्या करना है, ये फायदा हो जाता है। तो परमात्मा कहते हैं नथिंग न्यू, है ना, हमें पता है, कोई नई बात नहीं है कि हमें पता है परमात्मा का है कि कई जन्मों से हम पाप करते आए हैं और इस कारण से आत्माएँ पाप करते करते थक चुकी हैं। अगर हम चाहें इस जन्म में जो हमारे घर में आए हैं, हमारे मेहमान हैं, हमारे दोस्त हैं, जो भी रिश्तेदार हैं, वो हमारे अनुसार चलें। परमात्मा कहते हैं पिछले जन्मों का रिकॉर्ड तो मुझे पता है, आप तो सोच भी नहीं सकते उन्होंने क्या क्या किया अपने पिछले जन्म में, अच्छा और बुरा। तो आप कैसे कह सकते हो कि उनको आप, आपके अनुसार चलना है। वो आत्मा अपने संस्कारों के अनुसार, अपनी शक्तियों के अनुसार, अपने पाप और पुण्य के घड़े के अनुसार जो जो उन्होंने किया है उस अनुसार इस जन्म में भाग्य बनाएँगी। चाहे वो इस जन्म में वो धनी हो या गरीब हो, इस जन्म में चाहे वो आगे बढ़े या पीछे चलें, ये सब कुछ उनके पिछले जन्मों के कर्मों का है। तो इस जन्म में परमात्मा उनको सहयोग दे पाए, उसके लिए हमें उनके और परमात्मा के बीच में नहीं आना है, अड़ंगा नहीं देना है, जज नहीं बन जाना है, उनके पीछे नहीं पड़ जाना है कि उनको चेंज करते हैं। तो फिर परमात्मा की जरूरत क्या है, भगवान की जरूरत क्या है, तो त्रिकालदर्शी होकर देखना। फिर बाबा कहते हैं नथिंग न्यू, हर आत्मा के पार्ट को अच्छी तरह से जानकर पार्ट में आओ। उनके साथ में बिहेव करना, बर्ताव करना, वो हमारा इस अनुसार हो कि हम उनको पहचान पाए कि उनका पार्ट क्या है, उनके पिछले जन्मों में उन्होंने क्या महसूस किया है। तब जाकर के अगर हम पार्ट बजाएं उनके साथ में, कौन सा पार्ट? नम्रता का, उनके साथ में धैर्यता रखना, पेशेंस रखना उनके साथ में, अभी के अभी बदलो। हम ज़्यादातर अभिमान में आते हैं, मुझे अभी अभी आपके अंदर बदलाव चाहिए। परमात्मा कहते हैं ये भी अभी अभी मतलब अभिमान, तो ये अभिमान को छोड़ो, रिलैक्स हो जाओ, अपने आप को भी हल्का करो, औरों को भी हल्का करो। आत्माओं के संबंध संपर्क में आते न्यारे और प्यारेपन की समानता रहे। किसी के संबंध या संपर्क में अगर हम आते हैं, चाहे वो कोई भी हो, और हमारी इच्छाएँ उनसे बढ़ जाती हैं, इसको ऐसा करना चाहिए, इसने ऐसे क्यों किया, इसने ऐसे नहीं कहना चाहिए था, इसने ऐसे नहीं बोलना चाहिए था। परमात्मा कहते हैं त्रिकालदर्शी भूल गए, उस आत्मा को आप पहचानना भूल गए। आप चाहते हो कि क्योंकि वो आपके अंडर काम कर रहा है या आपके साथ काम कर रहा है या आपका बिजनेस पार्टनर है या आपका सबॉर्डिनेट है या आपके घर में है, छोटे हैं, बुजुर्ग हैं, वो आपके अनुसार चलें। क्यों? क्योंकि आप ज़्यादा जानते हो, आपको सब कुछ पता है। परमात्मा कहते हैं ये सब कुछ गलतियां हम करना शुरू करते हैं और औरों को भी भारी बनाना शुरू करते हैं।
तो परमात्मा चाहते हैं कि उनके जब हम संपर्क और संबंध में आए तो न्यारे हों। न्यारा होना मतलब कि उनसे एक्सपेक्टेशन नहीं रखना है। न्यारा होने का मतलब ये नहीं कि उनको छोड़ दें, उनके साथ में अपना साथ तोड़ दें कि ये तो है ही ऐसे, इनसे हम दोस्ती नहीं करेंगे, इनके साथ बात नहीं करेंगे। परमात्मा कहता है ये नहीं, ये आपका मूड आप खुद ही खराब कर रहे हो, अपनी स्थिति खुद ही खराब कर रहे हो, दुख खुद को होगा, अशांति खुद में फैलेगी। तो न्यारे हो जाओ और प्यारेपन की समानता रहे और प्यारा भी रहना उनके साथ में। आपको पता है वो कहीं जन्मों से जर्नी करती आई हुई आत्मा है, उसके साथ में अगर आप चाहो कि अभी के अभी चेंज हो, अभी के अभी मेरे अनुसार चले, ये हो नहीं सकता। तो इसके लिए क्या करो, प्यारा भी रहो उनके साथ में। आपके अंदर जैसे एक माँ के अंदर कहा जाए तो क्या होता है कि वो देखती है बच्चे को सिखाना तो है लेकिन पेशेंस रखती है, उनको पता है कि एक दिन में कुछ भी हो नहीं सकता। उसी तरीके से हमारे अंदर भी ये माँ जैसे गुण आ जाएं, परमात्मा चाहते हैं धैर्यता आ जाए, सहनशीलता आ जाए हमारे अंदर भी। तो परमात्मा कहते हैं तो हलचल समाप्त हो जाएगी। हमारे अंदर जो हम हलचल क्रिएट करते हैं, ऐसे क्यों, क्या, क्यों, कैसे, ये सारी चीजें हमारे अंदर हलचल खत्म हो जाएंगी। ऐसे सदा अचल और साक्षी रहना, यही है नंबर वन तकदीरवान आत्मा की निशानी। तो ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, हम अचल हो जाएंगे और साक्षी हो जाएंगे, डिटैच होकर देखेंगे हर एक के पार्ट को, खुश रहेंगे उनके साथ में और हम अपने साथ भी खुश रहेंगे और हम साक्षी होकर रहेंगे। तो हम नंबर वन पार्ट बजाएंगे, नहीं तो हम क्यों क्या इरिटेटेड होते रहेंगे, फ्रस्ट्रेटेड होते रहेंगे और हमारी एक्टिंग कैसे होगी, पार्ट कैसा बजेगा, गंदा वाला। तो अच्छा पार्ट बजाना है तो ये ज्ञान को बहुत गहराई से समझें और ब्रह्मा कुमारी में आकर के समझें कि आपने क्या क्या जन्म लिए हैं पिछले जन्मों में। ये सारा राज यहाँ मिल जाता है। इसी के साथ में आपका दिन शुभ हो, आप स्वस्थ रहें, आप सुखी रहें। ओम शांति।